छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान तीन राज्यों में बीजेपी ने अपनी सरकार बनाया और तेलंगाना में कांग्रेस पार्टी ने अपनी सरकार बनाने में कामयाब रही। लेकिन दोस्तों, जहां पे तेलंगाना में कांग्रेस पार्टी का आज से एक महीना पहले दूर दूर तक चर्चा नहीं था, आखिरकार वहां पे कांग्रेस पार्टी ने एकाएक कैसे सरकार बना ली। एक दक्षिण भारत में राहुल गांधी के लिए एक मोमेंट जो बना है, राहुल बाबा। अब राहुल गांधी, राहुल बाबा पप्पू नहीं रहे, अब वो राहुल गांधी हो गए। तो दक्षिण भारत में जितने भी चुनाव हो रहे, कांग्रेस पार्टी आसानी से जीत ले जा रही है। लेकिन हिंदी पट्टी में क्या हो गया? क्या राहुल गांधी चुनाव हारे हैं तो इसका पीछे बहुत सारे कारण हैं और उनके लिए चुनाव हार, हारना भी जरूरी था, नहीं तो काफ़ी घमंड आता उन लोग के उन लोग के पास, उनके नेता में, कि हमारे बिना अखिलेश यादव क्या है, हमारे बिना नीतीश कुमार क्या है, हमारे बिना लालू यादव क्या है, हमारे बिना ममता बनर्जी क्या है। किसी को कोई वैल्यू नहीं होता। अगर ये चुनाव अगर जीत जाता कांग्रेस पार्टी चारों स्टेट में तो किसी का कोई कदर नहीं, क्षेत्रीय पार्टी क्या है उसके लिए कुछ मायने नहीं रहता। लेकिन जब अखिलेश यादव को कमलनाथ बोलते हैं, अखिलेश उखलेश कौन है, हम उनको सीट को क्यों दे। आज अखिलेश यादव के पार्टी के लोग बोल रहे हैं कमलनाथ उमलनाथ को हमने सबक सिखा दिया। अगर नीतीश कुमार जी इंडिया के संयोजक होते तो ये वादे के साथ मैं कहता हूं कि पांच चारों राज्य में आज कांग्रेस पार्टी की सरकार रहती, बन जाती। कांग्रेस पार्टी के पास नेता तो बन गए राहुल गांधी, मगर रणनीति आपके पास नहीं है। ये रणनीति बनाने के लिए आपके पास नेता होना चाहिए। आपने इंडिया गठबंधन का संयोजक अगर नीतीश कुमार को चुन लिया रहता तो रणनीति उनके पास है, क्योंकि नीतीश कुमार चुनाव जीतने और जिताने का हुनर जानते हैं। ऐसा ही नहीं वो बीते 18 साल से बिहार के सीएम बने हुए हैं। आपने क्या किया, नीतीश कुमार जी को इग्नोर किया। आपको मल्लिकार्जुन खड़गे पे भरोसा था, आपने सारे विपक्ष के नेताओं को भूल गया और अपने आप पे सिर्फ भरोसा था, किसी को कोई कदर नहीं। इसका ये नतीजा हुआ कि आप चुनाव तीन स्टेट में बुरी तरीके से हार गए, जहां पे आपकी सरकार बनती दिख रही थी। नीतीश कुमार जी आपको चेताए थे कि कांग्रेस पार्टी को कोई मतलब ही नहीं है इंडिया गठबंधन से, वो भूल चुका भूल चुका है, वो अपने चुनाव में व्यस्त है।
आप एक बार तो नीतीश कुमार जी को बुला के देखते, मध्य प्रदेश में, राजस्थान में आइए, कैसे रणनीति बनेगा हमें बताइए, रणनीति बनाइए इंडिया गठबंधन का। वो मना करते तो ना, वो इंतजार कर रहे थे, लेकिन आप लोगों ने उनको मौका नहीं दिया, जिसका ये नतीजा हुआ कि आप लोगों ने तीनों स्टेट में चुनाव हार गए। अब लालू यादव भी आपको तवज्जो नहीं दे रहे हैं कांग्रेस पार्टी को। कारण आते दिल्ली से तो बोलते नीतीश कुमार जी का कोई मुकाबला नहीं, लालू यादव ने खुद बोला है। उनको लग गया कि आपसे कुछ नहीं होने वाला है, अब जो करेंगे वो नीतीश कुमार ही करेंगे। दो हज़ार चौबीस नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में लड़िएगा तो ही कुछ हो पाएगा, नहीं तो गारंटी है कि फिर वही जो दो हज़ार उन्नीस में परिणाम आया था वही परिणाम के बीच आप लोग रह जाएंगे। इंडिया गठबंधन इसी तरह फ्लॉप होगा, नहीं तो आप लोग नीति और रणनीति से चुनाव लड़िए, सब सही होगा। नीतीश कुमार जी को उस, उस संयोजक के पद पे बैठाइए आप लोग, फिर देखिएगा चुनाव का असली मजा क्या होता है, गठबंधन कैसे चलता है, किस प्रकार से रणनीति बनती है, चुनाव कैसे जीता जाता है, वो सारे बताएंगे। उस नेता के पास सारा चीज़ है, आपके पास कुछ नहीं है। Thank you. आज का चर्चा यहीं तक रहेगा।